हेड्लाइन्स के प्रायोजक हैं L.I.C. of India जिन्दकी के साथ भी, जिन्दकी के बाद भी बायोपिक पी-म नरेन्मोदी पर चुनाव आयोग ने लगाई रोक अब चुनाव के बाद होगी रिलीज कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने मेठी से भरा नामांचन पत्र राहूल गांधी का पूरा परिवार रहा मौजूर प्रदहान मंत्री नरेन्मोदी का कॉंग्रेस परवार कहा कॉंग्रेस में बनाया मध्यप्रदेश को अपना एटियर 36 गड़ में कॉंग्रेस की नकसल नीती पर सवाल अस्मंजस में है फोर्स के जवान और फिर हुआ बेनामी संपत्ती का खुलावा ग्रामीड विकास बैंक की के मैनेजर स्टी सी टोकी के यहां च्छापा नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखल नियूज अब खबरे विस्तार से प्रधान मंत्री नरिन मोदी के जीवन परवली बायोपिक पीम नरिन मोदी की रिलीज पर चुनावायोग ने रोक लगा दी है यह फिल्म निर्माण के साथ ही विवादों में आ गई थी पिछले एक हफते से फिल्म रिलीज को लेकर उठा पठक देखने को मिल रही थी मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट से क्लीन चिट मिलने के बाद अब चुनाव आयोग ने फिल्म की रिलीज को रोक दिया है बायोपिक पि-म नरेन मोदी तेर रिलीज जेट पर नहीं आ पाएगी फिल्म में विवे को बेराय प्रदान मंतिर नरेन मोदी की बुमी का निवा रहे है निर्वाजचन आयोग ने मोदी बायोपिक सहीच ऐसी किसी भी फिल्म के रिलीज पर रोक लगाई है जिनका सम्मंद राजनितिक है और वे चुनाव पर असर डाल सकती है फिल्म को किसी भी इलेक्ट्रोनिक, सोचल मीजिया या सिनेमा के दूसरे माद्यम पर प्रदशन करने पर रोक लगाई गई है चुनाव आयोग ने एक कमेटी का गठन किया है जो इस मामले की गहराई से जाच करेगी चुनाव आयोग के आदेश के मताबिक चुनाव के चलने तक पियम नरन मोदी की बायोपिक को रिलीज नहीं किया जा सकीगा बायोपिक के कंटेंट को लेकर विवात के चलते मोवी के रिलीज पर रोक लगाने की जाचिका सुप्रिम कोड में भी तायर की गए थी मंगल बार को सुनवाई के दौरान सुप्रिम कोड ने अपने फैसले में कहा था कॉनवा आयोप इस बात का नड़न लेगा कि पीएम नड़न वो भी किसी तरह की आचार सहिता का उलगन तो नहीं कर रही कॉंग्रेस अध्यक शिवा प्रत्याशी राहूल गांधी ने अमेठी से अपना नामांकन पत्र लाकिल गर दिया है इस दोरान उनके साथ उनकी मा और पाटी की वरिष्ट नेता सोनिया गांधी बहन प्रेंका गांधी वाडरा जीजा रावर्ट वाडरा मौजूद रहे राहूल अपना नामांकन पत्र भरने से पहले गौरी कंज पहुँचे यहां से उनका भीड भरा रोट शो शुरू हो गया कलेक्टिट तक जारी रहा इस दौरान उनके साथ उनकी बहन प्रेंका गांधी वाडरा के अलावा उनके जीजा राविट वाडरा और भांजी रेहान और मिराया भी मौजूद थे पहले उनकी मासूनिया गांधी के भी रोट शो में शामिजूने की बात कही गई थी लेकिन बाद में वितीवे कलेक्टिट कारेने पहुची राहुल के रोट शो में विशेष जंडे नगर आ रहे हैं जिन पर नियाय योजना के लिनारे लिखे हुए हैं हमेठी सीच के राहुल गांधी के साथे एक पर फिट ते स्मृतिरानी मैदान में ह हैं मैं देश को बता रहा हूं कि राफाइल मामने भी खुला मखला रश्टा चाहर हुआ है चौकिदार जी ने अने लंगाने को 30,000 क्रोर पे दिया है और चौकिदार मुझसे डिबेट करना नहीं चाहता है क्योंकि चौकिदार जी जानते हैं कि जिस दिन मेरे साथ उन्होंने डिबेट कर दी अब रोश्टा चाहर है वो हिंदुस्तान की आप में आप नहीं प्रदान मंत्री नरेंद मोदी ने मध्यप्रदेश के मुक्मंत्री कमलनाथ के करीवियों के यहां पड़े इंकम टेक्स के चुटकिली है और कहा कॉंग्रेस के घोटाले में एक नया घोटाला सबूतों के साथ और जुड़ गया है वो है तुगलक रोट चुनावी घोटाला उन्होंने कहा कॉंग्रेस में मध्यप्रदेश को अपना ATM बना लिया है जुनागर में प्रधान मंत्री नरेंद मोदी न है तुगलक रोट चुनावी घोटाला कॉंग्रेस गर्ववती महिलाओं के लिए भेजे गए पैसों को लूट रही है मीडिया में दिख रहा है कि कॉंग्रेसियों के पास से बोरा भर भर के नोटों की गड्या मिल रही है कॉंग्रेस से पहले करनाटक को अपना ATM बनाया अ कई नामों से कॉंग्रेस की पैचान गोटालों से जुड़ी हुई है लेकिन अब सबूतों के साथ हवा बाजी नहीं सबूतों के साथ एक नया गोटाला कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के लीडरों के खाते में जमा हो गया है और वो है तुगलक रोड चुनावी गोटाला सिध्धान्तों के लिए जीने वाले मुराजी की सरकार कोईमों ने गिरा दिया अब इन्हें मुझसे मुसीबत है कि एक चायवाले ने पूरे दंखम से 5 साल कैसे निकाल गी एक कॉंग्रेस के टेप रिकॉर्डर पर दिन पर दिन एक ही गाना बचता है मोधी हटाओ मोधी हट चतीजगड के दंतेवाडा में नक्सलियों ने IEG ब्लास्ट किया था जिसमें इस्थानिये भाजपा विधायक भीमा मंडावी की मौध हो गई से और पांच जवान शहीद हो गए बीजेपी विधायक धीमा मंडावी की अंतेश्टी के बाद चतिजगड की नई कॉंग्रेस सरकार की नक्सल नीती पर सवाल खड़ा हो गया है सरकार बदलने के बाद से फोस अस्मंघस में है जवानों को समझ नहीं आ रहा है कि सरकार की नीती क्या होगी जंगल में नकसल विरोधी ओपरेशन लगभग बंध है जिससे नकसलियों को बाहर निकल कर वार्दात करने का मौका मिल गया है बुखमंत्रे बुपेश बगेल ने दंतेवाडा पहुत कर नकसली हमदे में शहीद हुए बीदिती विदाय दीवा मंदावी और शहीद जवानों को शद्धा सुमन अर्पिक किये इस घटना के बाद से ही प्रदेश में शोक काम माहौल है दंतेवाडा जिले के पुआ कोंडा थाना चेथी में मंगलवार सुननस्यों ने आईडी ग्लास किया था घटना के बाद पॉइंट पर फॉरेंसिक जाच टीम श्यांगरी पहुती प्रावंदेश जाच में पाया जासी आईडी विस्पोर्ट से उस जगहा पर 5 मीटर चोड़ाई और 6 मीटर गहराई का गड़्धा हो गया है विस्पोर्ट में 40-45 फिलो का आई डी वव इस्तिमाल किया गया है वक्त ब्रेक का है ब्रेक के बाद जाच हाजर होंगे आप देखते रहे हैं दखल्यों आप देख रहे हैं दखल्यों पांच साल पहले आये थे हैं हमारी खेतों तक यह लोग बोले खेत से दूगनी कमाई हो दी पंदरा पंदरा लाग रुपए आएंगे खाते में अब किसान आदमी हैं कर लिया इन पर भरोसा दे दिया अपना वोट और अब जब अपना हक मांगने सडकों पर आया हूं तब बात मसम्मान चीन लिया इन्होंने मेरा हमें नहीं मालूम था कि यह लोग हमारे लिए नहीं हमारे बोट के लिए आयते खेतों तक मिश्वास तोड़ा है इन्होंने मेरा महनती किसानों को ठगने वाले इस ठग मास्टर से हम महनती किसानों को ठगने वाले इस ठग मास्टर से जड़ा बच्के रहना देश के दिल से दिली दार अब कॉंग्रेस बहुत हुई महंगाई की मार यही बोल बोलकर मेरा वोट ले गए पिशली बार ना महंगाई कम हुई ना मेरी तकलीफे जब सेलेंडर हजार रुपे का हुआ तो घड़ी देख देखके चूला जलाने इन्होंने नोट बंदी करके मुझे मेरी ही पैसों के लिए लाइन में खड़ा करवा दिया आज उमीदे और भरोसा दोनों टूट गए अच्छे दिनों का जासा देने वाली भाजपा सरकार से बच के रहना देश के दिल से दिल्लीता अब कॉंग्रेस आप देख रहे हैं तखल्यों मोदी 26 अपरेल को ही नामंदन भरेंगे मोदी के नामंदन और रोड शोकेवास्त पार्टी अध्यक्ष अमिश्या ग्रह मंत्री राजनात सिंग के अलावा बीजे के शाषित राजों की मुखमंत्री और सभी दिगजनेता मौजूद रह सकते हैं वारानसी में आकरी चरण म मतदान शुरू होना है यहाँ 19 मई को मतदान होना है प्रधान मंत्री मोदी ने अब तक वारानसी में कोई चनावी रैली नहीं की है पुलबामा में 14 फरवरी को CRPF के गाफिले पर हुए हमले और उसके जवाब में 26 फरवरी को भारती वायुसेना की तरफ से की गई सर्जिकल स्ट्राइक के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव चरम पर है ऐसे में भारत की सुरक्षा को देखते हुए केंद्र की नरेन मोधी सरकार ने रूस से 464 नए T90 टैंक खरीदने के स्वादे को मंदूरी दी है इस रक्षा करार पर निकट भाश में दोनों देश हस्ताक्षर करेंगे 13,500 करोड रुपे की लागत से मिलने वाले T90 टैंक को भारत पाकिस्तान की सीमा में तैनाथ करेगा नए T90 की सबसे बड़ी खास्यत ये है कि रात में भी दुश्मन की ठीकानों पर हमला करने में सक्षम है इस डील के बाल भारती सेना के पास तोपो की संख्या बढ़कर 2000 हो जाएगी भारत के पास फिलाल T-72 और T-55 टैंक है भारती सेना अरजुन मार्क वन टैंक की दो रेजिमेंट को हमेशा तैनाथ रखती है दिनका इस्तेमाल रेकिस्तानी लाफों में किया जाता है भारत ने रूस से साल 2001 में 310 T-90 टैंक खरीते थे यह भारत में पहले से इस्तमाल हो रहे T-72 टैंक का ही विक्सित रूप है इसके करीब 60 भूसदी पुढ़े वही हैं जो T-72 टैंक में इस्तमाल होते हैं और इसकी ट्रेणिंग और रखरखाव आसान है पायर पावर की बात की जाए तो यह टैंक 30 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलते हुए 4-5 किलोमीटर की दूरी तक इस्तित किसी चार्गेट की पहली ही बार में मार गिरा सकता है कोई अनुभवी व्यक्ति अगर इस टैंक का स्पन्चालन कर रहा हो तो वह 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चैंक दोडाते हुए 1.5 किलोमीटर से लेकर 0.5 किलोमीटर के बीच इससे 7 चार्गेट को 54 सेकंड में मार गिरा सकता है लोकाइफ पुलिस ने एक और काली कमाई के कुबेर का खुलासा किया लोकाइफ पुलिस ने ग्रामीड विकास बेंक के मैनेजर स्पी सिटोके के यहाँ छापा मार तो आएस से अधिक संपत्ति का खुलासा हुआ लोकाईज पुलिस ने होशंगबाद में तैनाद ग्रामी विकास बैंग के मैनेजर स्पी सी टोके के बोपाल इस घर पर छापा मारा। राज़दानी बोपाल की अरेरा कॉलने सिर्थ नुकूर कुंज में मैनेजर सी टोके के बेटे का घर है। आज सुभा लोकाईज की टीम पहुची थी और छापे की कारवाही को नजाम गया। उनके खिलाव आएस से अधिक संपत्ती की शिकास में ती बोपाल के लावा लोकाईज पुलिस की टीम ने इस सिंसले में हर्दा और टिम्रनी में भी छापा मारा है। टीमों ने इनके अलग-अलग स्थानों पर जो इन से संबन्देते चापेवारी की है। समय ब्रेका है ब्रेक के बाद जल्द हाजिर हूं भी आप देखते रहिए दखले। आप देख रहे हैं तखले ओड़ दो करोड नौकरियां अर साल देंगे। यही जूट बोलकर मुझसे वोट लियाता है इन्होंने। अज पास साल बीतने के बाद बोलते नौकरी नहीं है। वो कहते हैं पकोडा तलो। सोचा था माबाप की देख भाल करूँ है। उनका सहारा बन होगा। अगर बोज बन कर रह गया हूँ है। सिर्फ इनकी गलत नीतियों के कारण। वो कुछ पूछने जा तो धितकार कर भगा देते हैं। इस देश के युवाओं को विरोजगारी के दलदल में धकेलने वाली इस भाजपा सरकार से इस भाजपा सरकार से भाजपा सरकार से बचके रहना। अच्छे दिन के जूटे बादों के चक्कर में मैंने इने बूट दिया था। इतने बुरे दिन आएंगे सपने में भी नहीं सोचा था। महंगाई और नोट बंदी ने तो हमारे बैपार को बरवाद कर दिया। बरसों से पेट काटकर सब से छुपा कर पाई पाई जोड़ी थे आड़े वक्त के लिए। सब कुछ छीन लियाक काला धन बता कर। काला धन नहीं था हम गरीबों के पास। जो लाइन में लगे थे हो तो ठग मास्टर के इन अमीर दोस्तों के पास था। जो लाइन पर भी नहीं खड़े हुए और उनके नोट भी बदल दिये गए। अब तो हर महीने जी एस्टी की कटनाई में उलजाया जाता है। अपने कूछ मित्रों को फाइदा पहुचा आने के लिए हमारा व्यापर बरबात करने वाली भाजपा और इस थग मास्टर से बच के रहना। देश के दिल से दिल्ली तक अब कॉंग्रेस। आप देख रहे हैं दखल्यों। उन्होंने कहा इस बार लोगसभा चुनाव में भारती दिंपापार्थी के पास कोई मुद्दा नहीं है और हम इस प्रदेश की ग्यारा लोगसभा सी जीत रहे हैं। मुखेबंतरी बगेल ने मरवाही थाने में हुई मारपीटी घटा को लेकर ततकाल बिलांसपूर एसपी को थाना प्रभारी को हताने के आदेश दिये हैं। बिलांसपूर एसपी ने मुखेबंतरी के आदेश मिलते ही ततकाल मरवाही थाना प्रभारी को लाइन अटेच कर दिया। रेल पुलिस ने वल्साट पूरी एक्सप्रेस में सेना के रिटार डॉक्टर की पत्मी का फर्स चुराने के मामले का परदा फाश किया है। पर्स में मुबाइल पोन सहे तकरीब 12 लाक रुपे के सोने के जेवराद रहते हैं। पुलिस ने आरोपियों की पटना से हिरासत में लेकर चोरी गया सोना बरामत कर लिया है। CDR के जर्ये साक्ष की सलाज की। तो पता चलाया की संदिग्द आरोपित की लोकेशन पठना की लिट रही है। रात की टाइम पंद्रा तीम की जो दर्मैनी रात है। सुदे चार बजे इसमें उनकी बैकी चली हुई है। और उन्होंने DRP उजेन की रिपोर्ट की है। और हमारी टेक्निकल टीम ने CDR analysis के दौरा और CCTV footage वगर अबहार पर आरोपी को identify करने में सबल होई। जो राजू मिस्त्री एक वेक्पी जो है पटना करें है। उसके दौरा आरोप ये आप्टार किया जाना पाया गया था। पुलिस ने भागवत नागर ठाना अहम्द तुआ पटना निवासी राजू मिस्त्री को हिरासत में लिया। सक्ती से पूश्टाश करने पर राजू ने चूरी करना कबूल कर लिया। उसके घर में अलमारी में छिपा कर रखे गए छे लाख के जेवरात बरामत कर लिये। सक्ती से पूश्टाश करने पर राजू ने पुलिस को बताया कि चूरी का आधा माल उसने उज्जैन के फ्रीगंज इस्तित ब्रिश के पिलर के पास गठे से लबा कर रखा है। साथ ही इस्थान की पहचान के लिए वहाँ एक बड़ा पता रख दिया है। दौर की चर्चा के बाद भी कोई नतीजान नहीं निकला है। समय ब्रेक का है। ब्रेक के बाद जल्द हासिर होंगे आप देखते रहें। आप देख रहे हैं दखल न्यों। पान साल पहले आये थे हैं हमारी खेतों तक ये लोग। बोले खेत से दूगनी कमाई होगी। पंदरा पंदरा लाग रुपय आएंगे खाते में। अब किसान आदमी हैं। करे लिया इन पर भरोशा है। दे दिया अपना वोट। और अब जब अपना हक मांगने सडकों पर आया हूँ। तब आत्म सम्मान चीन लिया इन्होंने मेरा। हमें नहीं मालूम था कि ये लोग हमारे लिए नहीं। हमारे बोट के लिए आयते खेतों तक। विश्वास तोड़ा है इन्होंने मेरा। मेहनती किसानों को ठगने वाले इस ठग मास्टर से जड़ा बच्के रहना। देश के दिल से दिलीता अब कॉंग्रेस। बहुत हुई महंगाई की मार। यही बोल बोलकर मेरा वोट ले गए पिशली बार। ना महंगाई कम हुई ना मेरी तकलीफे। जब सिलेंडर हजार रुपे का हुआ तो घड़ी देख देख के चूला जलाने लगी। सिर्फ इसी उमीद पर कि अच्छे दिन आएंगे। बुरे वक्त के लिए एक एक पाई जोड रखी थी मैंने। इन्होंने नोट बंदी करके मुझे मेरी ही पैसो के लिए लाइन में खड़ा करवा दिया। आज उमीदे और भरोसा दोनों तूट गये। अच्छे दिनों का जासा देने वाली भाज़पा सरकार से बच के रहना। देश के दिल से दिली दार। अब कॉंग्रेस। आप देख रहे हैं दखल न्यूज। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है धार पुलिस ने पीठमपुर से अवैद शराब लेकर बाज जा रहे एक ट्रक को पकड़ा है। ट्रक से शराब की 1425 पेटी बरामत की गई हैं जिसकी कीमत 75,88,000 रुपे बताए जा रही है। पुलिस को सूचना मिली थी कि चुनाव में इस्तमाल के लिए वैद शराब लेकर एक ट्रक पीठमपुर से बाग की और रवाना हो रहा है। इसके बाद राजगर साना प्रवारी बिजेंद्र मिश्रा ने कुछी नाका चौकडी पर चेकिंग के लिए ट्रक रोक लिया। ट्रक में सवार लोगों ने पहले तो पुलिस को गुमरह करने की कोशिश की लेकिन जाच में ट्रक में शराब की पेटियां भरी हुए मिली। यह शराब 9126 बल्क लीटर बताई जा रही है। पुलिस ने इस मामले में ट्रक चालाक भुरा, पिता नंदाक के सरफुरा, पेटलावाद और दूसरे आरूती रवी पिता रगुनाथ जाइसवाल निवासी इंदोर को गर अफ्तार कर लिया है। लोगसभा चुनाव को लेकर चातरपुर में कॉंग्रेस ने पार्टी सम्मेलन कर कारेकरताओं को चुनाव में सजग रहने और प्रत्याशी को जिताने की बात दी। कॉंग्रेस ने सीएम के नजदी की लोगों के यहां इंकम टेक्स की छापे मारी की आलोचना करते हुए कहा कि यह कॉंग्रेस को बदनाव करने की साज़ेश है। इस बुलिटन में फिल हाल इतना ही आपके मारी की लोगों के यहां इस बुलिटन में फिल हाल इतना ही लोगों को मानने से कोई अधिकार मिल जाते हैं। और दूसरी खबर यह देख लो इतर पर टाइगर की पेर काट ले गए राता पानी जंगल के वहां। जंगल नी बचेंगे बता रहा हूं। मुझकी लोगों जाएगी। तोड़ा जोश में रहा हूं। चापे में देखो यह जान मर रहा हूं। जान मर रहा हूं। तो तो अच्छा हुए नीचे पेड था पड़ा अडब गई। सबक्त रहा हूं। सबने शंकालब लिए कि सब एक पेड लगाएं। जोड़ा पेड लगाया करो भई है। जोड़ा में। बतारे हूं। परिमिशन के यूँ देते हूं। मौर्ती के हाठ तोड़ दिया। रस्ता बांद लिया। फेसल मान खाया उसके खड़ेवाले शिवलेंक लेंक के उपर उपर खड़ा कर दिया। दान्स बान चल लिया। और बतानूं। परिमिशन दो ही मात कारी गरों ने कितनी मेनद से चीज़ें बनाई है इनका क्या खराब कुरू करके चले जाएंगी यह तो चल लिया है और यह पेले चड़ा का मद्दान खतम हो गिया और मैं बहुत अच्छा हुआ चाहें चाहें बन हुए बैचारे जो इस्टूडेंट ब परिशा बर्दी है में अटी जिल मोधी बनने वाले हैं शब जीट को मेंने तुड़ा है यह खामलाद में बर्दी है और मेरा भी वाई हम यह भी परिशा वरने जारी है हूं अब बोपाल की खारे हूं हम जारी हूं आप देख रहे हैं तकल्यूल